नमस्ते, ओम शांति। आप सबको स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पर हम आज एक और वरदान के बारे में बात करेंगे, जहाँ पर कि परमपिता परमात्मा हमें अंतर्मुखी कैसे रहना है और उसके फायदे क्या होते हैं उसके बारे में सिखाएँगे। तो देखें, आज बाबा तीन सौ चौदहवें दिन के ईश्वर वरदान में हमें सिखाते क्या है। बाबा कहते हैं अंतर स्वरूप में स्थित रहे। एक होता है बाहर का स्वरूप होता है, बाहर की हलचल होती है, मुख से बात करना, हाथों से कर्म करना, आँखों से देखना, और एक होता है अंतर मन, जो कि होता है आत्मा। आत्मा की स्थिति में रहना या अंतर मन की स्थिति में रहना, वो अलग बात होती है। बाबा कहते हैं अंतर स्वरूप में स्थित रहे, अपने व बाप के गुप्त रूप को प्रत्यक्ष करने वाले सच्चे स्नेही भवा। दुनिया बाहर के रूप से औरों को पहचानती है। हम भी औरों को देखते हैं उनके शरीर के हिसाब से, शरीर की खूबसूरती हो या शरीर की प्राप्तियाँ हो, उसके हिसाब से हम औरों को पहचानते हैं, या कोई पद हो, कोई नाम हो, उसके अनुसार पहचानते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि हम वो सब कुछ जो बाहर का देखते हैं वो सत्य नहीं है। सत्य तो वही है जो कि अंदर आत्मा बैठ करके बाहर शरीर के द्वारा कर रही है। उधर तक पहुँचने के लिए हमें पहले अपने अंदर तक पहुँचना पड़ेगा। पहले हमें अपने आप को आत्मा में किस प्रकार की आत्मा, किस प्रकार से मैंने को परमपिता परमात्मा रचा था, उसको पहले समझना पड़ेगा। तब जाकर के हम औरों को समझ पाएँगे, नहीं तो हम सिर्फ बाहरी रूप से धोखा खाते रहेंगे। तो बाबा कहते हैं विस्तार में, जो बच्चे सदा अंतर की स्थिति में अथवा अंतर स्वरूप में स्थित रहे, अंतर्मुखी रहते हैं। अंतर का स्वरूप मतलब कि आत्मिक स्वरूप में। तो आत्मा के गुण और शक्तियों को अगर हम याद करते हैं तो हम बाहर की जो दुनियावी बातें हैं उनसे हम धोखा नहीं खाते हैं। वे कभी किसी बात में लिप्त नहीं हो सकते। किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने कुछ बोला, कोई प्रॉब्लम आ गई, उसमें लिप्त नहीं रहते। वो बाहर आंसर्स नहीं ढूंढते हैं, वो अंदर कौन सा गुण, कौन सी शक्ति इस्तेमाल करनी है उसके बारे में वो मगन रहते हैं और परिस्थिति को पार कर लेते हैं। फिर बाबा कह रहे हैं, पुरानी दुनिया, जो पुरानी दुनिया है, संबंध, संपत्ति, पुरानी दुनिया जो होगी, जो हमें दिखती है आज, जो कि आकर्षित करती है, माया का पॉम्प बहुत है, दुनिया में नई नई चीजें आ रही हैं, नए नए आकर्षण हैं। परमात्मा कहते हैं पुरानी दुनिया जो है उसको पुराना कहते हैं परमात्मा, नया नहीं कहते हैं। हमें लगता है नई टेक्नोलॉजी आ रही, सब कुछ नया हो रहा है। ये परमात्मा कहते हैं वो नया कुछ नहीं हो रहा है, वो तो सतयुग के लिए तैयारी हो रही है, जहां पर आत्माएं पवित्र होंगी और ये टेक्नोलॉजी पवित्र होकर के आगे चली जाएगी। तो ये सब कुछ जो तैयारी हो रही है ये अभी के मज़े के लिए नहीं हो रही है, लेकिन अभी ये सारी चीज़ें जो हैं, जो हमें सुख देने के लिए हैं, वो हमें दुख देती हैं। चाहे वो आप किसी भी वाहन के बारे में बात करें तो सुख भी देता है, एक्सीडेंट होने से दुख भी देता है। तो परमात्मा कहते हैं ये दुख की दुनिया है, तो इसमें हम लिप्त नहीं हो सकते।
पुरानी दुनिया संबंध, पुराने संबंध जो हैं, मेरा तेरा जहाँ पर हो जाता है, जहाँ पर हम औरों के मोह के कारण हम आगे बढ़ नहीं पाते हैं, हम औरों के संबंधों में ही लिप्त होकर के, औरों के साथ रह करके उनसे ही सुख शांति खोजते हैं और जब नहीं मिलता तो दुखी हो जाते हैं, तो वो भी बंधन नहीं। फिर परमात्मा कहते हैं संपत्ति, दुनिया में जो संपत्ति है उसमें ऊंच नीच होती है, कलयुग चल रहा है, कुछ भी हो सकता है, संबंध बिगड़ सकते हैं और साथ ही साथ कोई धोखा दे सकता है, और हो सकता है संपत्ति भी आपकी कहीं ना कहीं कुछ हो जाए, धन की प्रॉब्लम हो जाए, कहीं किसी के ने आपके साथ में धोखा कर दिया हो संपत्ति में भी, तो परमात्मा कहते हैं वो इन बातों में घुसते ही नहीं हैं, क्योंकि उनका एम ऑब्जेक्ट अलग होता है, इनसे बहुत दूर होता है इन बातों से। फिर पदार्थ जो अल्पकाल और दिखावा मात्र हैं, पदार्थ हो गए, चीज़ें होंगी सारी, चाहे वो कपड़े हो गए, चाहे वो पदार्थ हो गए दिखने वाले आंखों से, चाहे गाड़ी हो, चाहे बंगला हो, चाहे घर में खरीदी हुई चीज़ें हो, क्रॉकरी हो, कुछ भी हो, धन संपत्ति जो भी हो आपके पास में। तो परमात्मा कहते हैं ना पदार्थों में अल्पकाल के दिखावे मात्र हैं, उनसे धोखा नहीं खा सकते। अब धोखा कैसे होगा इन सारी चीज़ों से? संबंधों से धोखा हो सकता है, पदार्थों से कैसे हो सकता है धोखा? किसी भी पदार्थ से आप अगर उसके वशीभूत हो जाएं तो वही आपको दुख देना शुरू कर देता है। जब वो चीज़ मिलती नहीं है तो आपको दुख महसूस होता है। तो परमात्मा उस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। तो किसी भी चीज़ के मोह में आ जाना या लोभ में आ जाना, वो भी हमें दुख देता है। फिर बाबा कहते हैं अंतर स्वरूप की स्थिति में रहने से, अब वो जो हैं वो अंदर ही अंदर उनको पता है, उनको विवेक है किस चीज़ से ज़्यादा लगाव नहीं रखना है, किन संबंधों से दूर रहना है, किन बातों में लिप्त नहीं होना है, पुरानी दुनिया की कौन सी चीज़ें हैं जो कि हमें परमात्मा से दूर कर सकती हैं, उनमें ज़्यादा मोह, उनमें ज़्यादा लोभ नहीं करना है। तो परमात्मा से क्या-क्या चीज़ें हमें दूर कर सकती हैं और हमें अपने अस्तित्व से, स्व के अस्तित्व से क्या चीज़ें दूर कर सकती हैं, और ये दुनियावी शरीर, शरीर की चीज़ों से कैसे वो हमें उलझा सकती हैं, उनका ज्ञान होता है और वो उसी का मनन करते हैं अंतर्मुखी होकर के। अंदर का मन उनका इस ज्ञान का सिमरन करता है और परमात्मा का सिमरन करता है, तो वो बाहर की दुनिया से बच जाते हैं। उनको कोई नुकसान भी होता है, कोई दुख की चीज़ भी आती है सामने से, तो वो भी एक पेपर के जैसे लगती है और वो पार हो जाती है। वो घबराते नहीं है, हिलते नहीं है, डगमग नहीं होते हैं। वही तो हम चाहते हैं ना। तो परमात्मा कहते हैं फिर आगे, और इसी स्वरूप से बाप की प्रतीक्षा होती है। तो क्या होता है, शक्ति, बाबा कहते हैं अंतर स्वरूप की स्थिति में रहने से स्वयं का शक्ति स्वरूप जो गुप्त है, क्योंकि आत्मा तो दिखती नहीं है, मन किसका कितना प्रबल है, कितना बलवान है वो तो दिखेगा नहीं। बाहर से आप किसी के शरीर को देखकर बोल सकते हैं बलवान है, या धन दौलत से कहेंगे ये शक्तिशाली है। एक परमात्मा कहते हैं आंतरिक शक्ति की बात हो रही है।
वह है, वह प्रत्यक्ष हो जाता है। जो अंतर्मुखी रहते हैं, वो हर स्थिति में हिलते डुलते नहीं है, क्योंकि वो अंदर से मजबूत होते हैं, बाहर से दिखावे वाले नहीं, दिखावे वाले मजबूत नहीं। फिर बाबा कहते हैं, और इसी स्वरूप से बाप की प्रतीक्षा होती है। बाहर की दुनिया हिल जाएगी, जो दुनिया भी पेड़ होंगे वो हिल जाएंगे, लेकिन जिस पेड़ ने परमात्मा के साथ में अपनी जड़ें जोड़ के रखी हैं वो हिलेगा नहीं। तो जो जितना गहराई में जाएगा अंतर्मुखी होकर के, उसकी जड़ें उतनी ही गहराई में जाएंगी और तूफान आने पे वो हिलेगा नहीं। बाकी जो बाहर बाहर के फल दिखने वाले थे, अच्छे फल दिख रहे थे ऊपर, लेकिन नीचे जड़ें उनकी कमज़ोर थीं, वो फलों के साथ ही गिर जाएंगे। फिर परमात्मा कहते हैं तो ऐसा श्रेष्ठ कर्तव्य करने वाले ही सच्चे स्नेही हैं। किस किस नहीं? परमात्मा के स्नेही। तो परमात्मा हमसे ये चीज़ चाहते हैं, इसको हम कैसे पूरा करें, इसको आप आकर के सीख सकते हैं ब्रह्मा कुमारी इस गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में। आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।